नमस्कार, मैं हूं सुकृति रॉय चैटर्जी और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। बवासीर में मछली खाना चाहिए या नहीं, ये सवाल बहुत लोग पूछते हैं। तो मछली नॉन-वेजिटेरियन फूड है जो ज़्यादा तेल मसाले के साथ बनाया जाता है। इसे अलग-अलग तरीके से तल कर और भून कर बनाते हैं, जैसे कि मछली के पकौड़े, सूखी मछली और मछली भात। इसमें काफ़ी मिर्च मसाला होता है जिसमें ज़्यादा प्याज आदि डाला जाता है, इसलिए बवासीर में मछली खाना नुकसानदायक हो सकता है क्योंकि ये आपके पाइल्स की परेशानी को बढ़ा सकती है। वहीं अगर आप मछली को पहले भाप लगाकर बनाएं तो इसे खाना ज़्यादा नुकसानदायक नहीं होगा, पर कोशिश करें कि इनमें दूसरी उबली सब्जियों को भी मिलाएं, क्योंकि इन उबली हुई सब्जियों में फाइबर होता है जो पाइल्स के रोगियों के लिए फ़ायदेमंद है। आपको बता दें कि नॉनवेज सुपाच्य भोजन नहीं होता और इसे पचाने में आपके पेट को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। नॉनवेज बहुत ज़्यादा तेल मसालों से बनाया जाता है जिससे कब्ज़ की परेशानी होती है। नॉनवेज में अनहेल्दी फैट्स होते हैं जो पेट की दूसरी परेशानियों को भी बढ़ाता है, जिससे कि मल त्याग में जोर पड़ता है और ब्लीडिंग बढ़ जाती है। नॉनवेज पाइल्स में जलन को भी बढ़ा सकते हैं। बवासीर में अपनी डाइट में फल और सब्जियों को ज़्यादा शामिल करना चाहिए। आप इनका जूस पी सकते हैं या फिर आप इन्हें ऐसे ही खा सकते हैं। आपको सिर्फ इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपको उन चीज़ों को ही खाना है जिसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है, जो पेट को सही रखता है और मेटाबॉलिज्म को भी सही रखते हैं। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपनी डाइट में शामिल नहीं करनी है, जैसे कि दूध, पनीर और अन्य डेयरी प्रोडक्ट्स, मैदे की बनी चीज़ें, सफ़ेद ब्रेड, पास्ता, प्रोसेस्ड फूड जिसमें फाइबर कम होते हैं और सोडियम की मात्रा ज़्यादा होती है, तले हुए खाने की चीज़ें, नमकीन चीज़ें, ये आपके सूजन को बढ़ाता है और बवासीर को ज़्यादा संवेदनशील बना देता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।